And welcome everyone, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ias Point में। तो गाइस आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम कुछ बेसिक बातें जान लेते हैं साइंस के बारे में। ओके गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपसे दो लाइन बोलना चाहूँगी। बाहर की जो सुनता है, बाहर की जो सुनता है वह बिखर जाता है, ठीक है, और जो अंदर की सुनता है वह संवर जाता है। तो गाइस इस लाइन से आपको क्या-क्या समझ में आता है आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। तो गाइस मैं हूं आपकी मित्र शिवानी सक्सेना, स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे YouTube channel ias Point में। तो गाइस आज हम यहाँ पे जान लेते हैं कुछ साइंस के बारे में, बेसिक नॉलेज लेंगे थोड़ा सा, उसके बाद से हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तो गाइस क्या होता है कि गाइस हम लोग यहाँ पे साइंस पढ़ रहे हैं, तो गाइस साइंस एक समझने वाला सब्जेक्ट है। क्या है? साइंस एक समझने वाला सब्जेक्ट है। जितना अच्छे से हम कोई भी टॉपिक समझेंगे उतना ही अच्छे से हम उसे एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। तो गाइस कहने का मतलब यहाँ पे यही है कि जितने अच्छे से हम टॉपिक को समझेंगे उतने ही अच्छे से हम इसे एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। क्योंकि देखिए गाइस तब तक हम किसी भी टॉपिक को नहीं समझते हैं तो तब तक वो हमारी समझ में ही नहीं आएगा, तो क्या होगा, हम उसे आठ दिन या फिर हम उसे दो दिन के बाद ही हम उसे भूल जाते हैं। ठीक है, तो आपको क्या करना है कि जितने अच्छे से हम कोई भी टॉपिक समझ के पढ़ेंगे उतने ही अच्छे से हम उसे एक्सप्लेन भी कर सकते हैं, और लर्न करा हुआ हम भूल भी सकते हैं जल्दी ही। बट किसी भी टॉपिक को हम समझेंगे तो उसे उतनी ही इतनी जल्दी हम उसे नहीं भूलते हैं, और अकॉर्डिंग टू मी हमें वो अच्छे से याद भी रहता है। तो गाइस मैंने आपको इतनी सारी लाइंस बताई, इसका कहने का मतलब सारा यही था कि अगर आप याद करते हैं तो फिर आप उसको एक हफ्ते में भूल जाओगे, लेकिन यदि आप उसी ही चीज़ को समझोगे, ठीक है, आप समझ के पढ़ते हो तो उस चीज़ को आप ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओगे, समझोगे, सोचोगे ऐसा क्यों हो रहा है, या फिर आप सोच के पढ़ोगे कि आप उसमें थोड़ा सा आपके दिमाग में वो हमेशा रहेगा कि आप सोच के पढ़ रहे हो, समझ के पढ़ रहे हो कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है। आखिर एक लाइन है उसमें वर्ड आ रहा है जैसे कि अचल संधि, तो आखिर अचल संधि है क्यों और ये क्यों होती है हमारी बॉडी में और ये आखिर वर्क क्या करती है। तो क्या होगा, हमारे अंदर एक एक्साइटमेंट होता है कि नहीं, हम बहुत एक्साइटेड होते हैं जानने के लिए कि आखिर भाई ये वर्ड है तो इस वर्ड का मीनिंग क्या हो सकता है। ठीक है, इसी तरीके से आपको करना है, कोई भी चीज़ आपको, आप उसको हैप्पी होके पढ़े, एकदम इंटरेस्ट लेके पढ़े। किसी भी चीज़ को आप ये नहीं सोचें अपने माइंड पे कि वो आपके माइंड में एकदम बोझ है और आप उसको इतने अच्छे से या फिर लर्न कर रहे हैं, तो क्योंकि लर्न करा हुआ आप भूल सकते हैं, लेकिन अगर आप उसको अच्छे से पढ़ें तो आप उसको नहीं भूलेंगे।
आपको क्या करना है, आपको कंटिन्यू एकदम इंटरेस्ट लेके पढ़ना है। कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं, स्पेशली साइंस के लिए नहीं बोला मैंने, आ, कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं तो आप उसको इंटरेस्ट लेके ही पढ़ें, ठीक है। सबसे मेन बात गाइस यहाँ पे ये होती है कि आप नोट्स बनाएं, ठीक है। आप लोगों की क्वेरी रहती है कि मैम नोट्स कैसे बनाएं, तो गाइस आप यही है कि आप चैप्टर वाइज नोट्स बनाते रहें। आ, कोई भी सब्जेक्ट आप पढ़ते हैं तो पूरे मन के साथ उसे पढ़ें, अपने माइंड पे कभी भी प्रेशर नहीं डालें यार कि हमें ये भी पढ़ना है, अभी तो हमें हिस्ट्री भी पढ़ना है, अरे यार नहीं तो अभी अभी हमें साइंस भी पढ़ना है। तो आपके माइंड पे क्या होगा, आपके माइंड पे एक प्रेशर रहेगा कि नहीं आपको साइंस पढ़ना है और फिर उसके बाद हिस्ट्री भी पढ़ना है, उसके बाद जियोग्राफी भी पढ़ना है। तो आपके माइंड पे एक तरीके का प्रेशर होगा और आप उसको ना तो आप ठीक तरीके से ना तो आप साइंस पढ़ सकते हो ना ही आप हिस्ट्री पढ़ सकते हो, ठीक है। आप मेरी बात को अच्छे से समझ पा रहे हो मैं भी। तो आपको क्या करना है, हर चीज़ को आपको इंटरेस्ट लेके पढ़ना है। कोई भी टॉपिक है तो आप उसे पढ़ रहे हैं तो आप उसे एकदम आप जैसे कि प्रैक्टिकल लाइफ से अगर आप लेके पढ़ें कि प्रैक्टिकल लाइफ से आप उसे जोड़ेंगे एकदम, आप उसे आ, क्या करा आपने कि कोई भी टॉपिक है आपने उसे प्रैक्टिकल लाइफ से कनेक्ट कर दिया तो मे बी आपके समझ में जो आएगा ना एकदम यूनिक होगा वो। आप उसके ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी रख सकते हैं। आपको जो भी समझ में आए आप उसे देखें कि आखिर ये चीज़ है क्या और ये वर्ड का आखिर क्या मतलब है, तो आप उसको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं, आप उसको वो टॉपिक आपको अच्छे से समझ में भी आ सकता है। तो आपको क्या करना है, हमेशा आप कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हैं तो आप उस टॉपिक को पहले प्रैक्टिकल लाइफ से जोड़ें। तब तक प्रैक्टिकल लाइफ से आप अगर आप जोड़ते हैं, कोई भी एग्जाम्पल आप ऐसा लेते हैं, क्योंकि आपके माइंड में तब भी कोई भी क्वेश्चन इससे रिलेटेड आता है तो आपके माइंड में ये रहेगा कि हमें ये सोचना है कि ये वर्ड तो हमने देखा था, या कोई भी एग्जाम्पल है तो वो आपके माइंड में आएगा, उस माइंड में तब वो आएगा तो आप उससे रिलेटेड आपको सारी बातें याद आ जाएंगी यार हमने तो ये पढ़ा था। तो आपको क्या करना है, कोई भी आप टॉपिक पढ़ रहे हैं तो उसे मन से पढ़ें और हमेशा उसे एग्जाम्पल्स के साथ पढ़ें। एग्जाम्पल्स ऐसे लें जो प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेटेड हो, ठीक है। कोई भी टॉपिक है तो आप उसे प्रैक्टिकल लाइफ से जरूर जोड़ें। कोई भी कोई भी टॉपिक अगर आप प्रैक्टिकल लाइफ से कनेक्ट करते हैं तो मे बी बहुत अच्छा रहेगा। फिर आप अच्छे से हर टॉपिक को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा कोई नहीं है बंदा कि आपसे कोई बंदा कोई भी टॉपिक पूछता है आप उसका आंसर नहीं दे पाएँ, क्योंकि आप आंसर क्यों नहीं दे पाएंगे, तब आप किसी भी चीज़ को लर्न करते हैं तो आप उसका आंसर नहीं दे पाएंगे। एक दिन आपको वो चीज़ याद रहेगी, दो दिन याद रहेगी, तीसरे दिन वो आपके माइंड से बाहर चली जाएगी। तो आपको क्या करना है, आपको हमेशा एकदम अच्छे मन से पढ़ना है, अपने माइंड पे कभी भी कोई भी प्रेशर नहीं देना है, ठीक है। तो मे बी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा और आप अब अब ऐसे ही करोगे, क्योंकि अगर गाइस आप ऐसे ही करते हो, आप इसे फॉलो करें तो मे बी आपकी स्टडी काफ़ी अच्छी रहेगी और जो आप पढ़ रहे हैं आप उसे भूलेंगे भी नहीं।
ठीक है? क्योंकि गाइस देखो, मैं तब पढ़ती हूँ ना, मैं तो ऐसे ही पढ़ती हूँ एकदम इंटरेस्ट लेके। अगर मैं अपने माइंड पे प्रेशर डालूंगी तो फिर मैं पढ़ूंगी कैसे, और आप लोग कैसे पढ़ेंगे अगर आप अपने माइंड पे प्रेशर डालेंगे तो? आपको क्या करना है, एकदम हैप्पी होके पढ़ना है, क्योंकि कोई भी एग्जाम में हम उसको प्रेशर लेके माइंड पे क्लियर नहीं कर सकते। अगर हम माइंड पे प्रेशर लेंगे, हमारे होता है कि आपके पेन होने लगता है सर में, ठीक है, काफ़ी लोगों के साथ ऐसा होता होगा। इसीलिए आप कोई भी चीज़ कर रहे हैं, कोई भी वर्क कर रहे हैं, आप किसी भी वर्क को कर, करते टाइम कोई भी अपने माइंड पे प्रेशर ना रखें, ऑलवेज हैप्पी होके पढ़ें। आप हैप्पी रहेंगे तो आपका माइंड एकदम अच्छा रहेगा, और तब माइंड एकदम फ्रेश रहता है ना, तो अच्छे से स्टडी भी होती है। ठीक है, आपको आज से ऐसे ही करना है, आप इसे फॉलो करिए एंड फिर आप मेरे को बताना कि आपको इसका क्या बेनिफिट्स हुए। मे बी आपको बहुत बेनिफिट्स होंगे इससे अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो। चलिए गाइस, आज की वीडियो में देरी ना करते हुए अब हम स्टार्ट करते हैं कि अचल संधि क्या होता है। गाइस, हमने जाना था हिंज संधि वगैरह के बारे में और आज हम देखने वाले हैं अचल संधि। आखिर ये अचल संधि होता क्या है? कोई भी टॉपिक में तब न्यू पढ़ती हूँ ना, तो मेरे माइंड में भी ये आता है कि आखिर ये वर्ड आया कहाँ से और ये वर्ड का क्या मतलब है और ये वर्ड हमारे लिए किस तरीके से उपयोगी हो सकता है। तो आपको क्या करना है, आपको भी ऐसे पढ़ना है। अब हम देखेंगे अचल संधि, आखिर अचल संधि है क्या। चलिए स्टार्ट करते हैं और इसको हम एकदम हैप्पी होकर पढ़ेंगे, ठीक है, जिससे कि हमारे माइंड में एकदम ये फिट हो जाए। तो ये वो संधि है जिसमें बोन्स, हड्डियाँ, अस्थियाँ हिल नहीं सकती, वो मूव नहीं कर रही हैं। क्या नहीं कर रही हैं गाइस, वो एकदम मूव नहीं हो रही हैं। ऐसी संधि को हम कह रहे हैं अचल संधि। क्या कह रहे हैं गाइस, ऐसी संधि को हम अचल संधि कह रहे हैं। और ये जो अचल संधि है, यहाँ पर आप देख पाओगे हमारे जो ऊपरी जबड़े हैं, हमारे मुंह के ऊपर जो जबड़े होते हैं वो गाइस अचल संधि से जुड़े होते हैं। किससे जुड़े होते हैं? अचल संधि से वो जुड़े होते हैं। और नीचे के जो जबड़े हैं वो उसमें क्या होता है, उसमें मुंह होता है। जैसे कि हमारा गाइस पूरा फेस है, तो अगर पूरे फेस को हम देखें एक बार तो उसके बारे में अगर देखा जाए तो सिर्फ नीचे वाले जो जबड़े होते हैं ना गाइस, वो गति करते हैं, वो मूव होता है, मूवमेंट होता है उसमें। ये भी आपको अच्छे से समझ लेना है गाइस। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि शरीर का एक आप यहाँ पे देखेंगे, देखिए गाइस यहाँ पे क्या है कि आप लोग देख पा रहे हैं हमारे शरीर का जो संपूर्ण कंकाल है इस प्रकार का होता है, ठीक है। आ, आप यहाँ पे स्ट्रक्चर देख रहे हैं, हमारे जो बॉडी का कंकाल है वो सेम इसी तरह होता है जैसे आप सभी लोग देख रहे हैं इस पिक्चर्स में। मानव के मानव के क्या होता है, मानव के कंकाल, हमारे जो ये मानव है गाइस, हमारे जो मानव की बॉडी होती है इस प्रकार की अस्थियों एवं पूर्व ढांचे से ये खड़ा होता है। जो स्ट्रक्चर है गाइस आपके सामने पिक्चर में, तो ये क्या है, ये पूर्ण संधियों द्वारा एकदम संपूर्ण ढांचे के रूप में खड़ा होता है और इसमें विभिन्न प्रकार की संधियां जो हैं वो इसमें अस्थियां भी होती हैं, इसमें विभिन्न प्रकार की अस्थियां भी होती हैं और विभिन्न प्रकार की संधियां भी होती हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं, अभी मैं आपको बताती हूँ गाइस, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है, कंकाल है, तो इसकी जो कोहनी है, कोहनी में भी गाइस इसके संधि है, ठीक है। या आप यहाँ पे देख रहे हैं कोहनी में इसके संधि है और इसके जो घुटने हैं, घुटने में भी संधि है, गर्दन में और काफ़ी सारी जगहों पे, जैसे कंधे हैं, गर्दन है, कोहनी है और घुटने हैं, तो सारी जगह पर हमारे मानव कंकाल पर जो अस्थियां हैं, हड्डियां हैं, वो किसी न किसी संधि से जुड़ी हुई होती हैं। किससे जुड़ी होती हैं गाइस? किसी न किसी संधि से वो जुड़ी होती हैं। फिर भी गाइस आपको सारे जो पॉइंट्स हैं वो आपको अच्छे से समझ आ रहे हैं। अगर आपको नहीं समझ आते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। अगर आपका अभी मन नहीं कर रहा है तो अभी आप वीडियो बिल्कुल ना देखें, तब आपका मन करे तब आप इस वीडियो को देखें। लेकिन आप तब भी वीडियो देखते हैं ना, एकदम मन से देखें, एकदम हैप्पी होकर देखें, एकदम फ्रेश माइंड से देखें, क्योंकि आप तब फ्रेश माइंड से देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ आएगा। तब आपको समझ में ही नहीं आ रहा तो फिर वीडियो देखने का भी कोई फ़ायदा नहीं, आपका टाइम वेस्ट ही होगा। तो आपको क्या करना है, आपको अच्छे से एकदम माइंड को फ्रेश करके इस वीडियो को देखना है, क्योंकि मैं आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसमें बताती हूँ और काफ़ी अच्छे रहेंगे और इससे रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चन भी नहीं छूटेंगे, ठीक है। तो गाइस चलते हैं, हम कहाँ पे थे, हम बोल रहे थे कि जो मानव कंकाल है उसमें संधियाँ से जुड़ी होती हैं और संधियों से जुड़ा होने के कारण ही वो मूव कर पाते हैं, मूवमेंट हो पाता है, गति कर पाते हैं, ठीक है। जो गति है हमारे शरीर की वह संभव हो पाती है, जैसे आप सभी लोग देख रहे हैं। तो गाइस जैसे कि आप सभी लोग इस पिक्चर में देख रहे हैं, चित्र, चित्र 8.7, ठीक है। तो आप जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं घुटने की संधियां जो आपस में दिखाया गया है आपको, ये गाइस घुटने की संधियां हैं जो आपको इस पिक्चर में दिखाई गई हैं। तो गाइस जैसे आप, आप लोग क्या करते हैं, आप लोग देख पा रहे हैं हाथों के बारे में, ठीक है। ये यहाँ पे हो गई घुटने की संधि और गाइस देखिए यहाँ पे है आपकी हाथों की अस्थियाँ, ठीक है।
तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हाथों की अस्थियों के बारे में आ, कि वो मूवमेंट हो पाते हैं, यानी कि गति हो रही है। गाइस ये जो हमारा हाथ है, हाथ में जो फिंगर है, हमारी फिंगर है, थंब है, ये क्या है, एकदम मूवमेंट करती हैं। इसमें जो अस्थियाँ हैं वो गति करती हैं जो हमारे हैं, ठीक है। यानी कि जो गति होती है वो हमारे हैं कि हम उस पर, जैसे कि आप उसको देख सकते हैं गाइस, जैसे कि हम मुट्ठी बंद करते हैं, खोलते हैं, ठीक है। हमने क्या करा, मुट्ठी को बांधा, फिर उसके बाद हमने उसे खोल दिया, तो क्या हो गया, एक तरीके से वो मूवमेंट हो रहा है। तो गाइस ये कैसे संभव हो पाता है? ये संभव हो पाता है संधियों के कारण। संधियाँ किस किस तरीके से हमारे काम में आती हैं, संधियाँ हमारे लिए कितना सारा वर्क करती हैं, आपको अच्छे से जान लेना है। तो ये संभव हो पाता है संधियों के कारण। जैसे आप सभी लोग देख रहे हैं, काफ़ी सारी संधि हैं जो हमारे हाथ में प्रेजेंट होती हैं, हमारी फिंगर में प्रेजेंट होती हैं। आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगर आपको नहीं समझ आता है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे एंड फिर आपको क्या करना है, आप पहले इसे सोचेंगे, समझेंगे, उसके बाद से आप देखेंगे, आप अपने फिर आप अपना हैंड देखेंगे, फिर आप उसको आप उसको मुट्ठी बंद करेंगे, खोलेंगे, तो मैं भी आपके इतने अच्छे से समझ आएगा ना गाइस, मैं आपको क्या बताऊँ। क्योंकि तब तक हम क्या करते हैं, कभी प्रैक्टिकल नॉलेज क्या हम नहीं लेते हैं तो हमारे माइंड में यही रहता है कि ये कैसे होता होगा। अब देखिए हम हाथ के बारे में पढ़ रहे हैं, हमारे भी तो हाथ है ना, हम उसको देख सकते हैं एकदम प्रैक्टिकल करके उसका, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको ऐसे ही करना है, आपके अच्छे से समझ आएगा। गाइस अब हम देखने वाले हैं पसली और पिंजर के बारे में। आखिर ये होता क्या है, इसकी पिक्चर से आप लोग देख रहे हैं, ठीक है गाइस, आप इस पिक्चर को आप लोग देख पा रहे हैं कि पसली पंजा होता क्या है। चलिए आज हम लोग क्या करेंगे, आज हम इसके बारे में जानेंगे क्या कि पसली होता क्या है, पिंजर क्या होता है। तो गाइस उभरी और घुमावदार चीज़ों की एक श्रृंखला, जो हड्डी होती है, रीढ़ की हड्डी, ठीक है। तो गाइस वो रीढ़ की हड्डी होती है जिसे हम बोल रहे हैं पसली, या फिर हम उसे इंग्लिश में रीब भी बोलते हैं। इसकी जो संख्या होती है गाइस वो बारह, ठीक है, बारह जोड़ों में होती है, ठीक है, मतलब कि ट्वेंटी फोर कुल इसकी संख्या होती है। इसकी जो संख्या होती है गाइस टोटल ट्वेंटी फोर होती है। आप इसको देख रहे हैं, जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं डायग्राम में कि इसकी जो बीच की जो डंडी है ना, लंबी लंबी सी, इसको हम लोग बोल रहे हैं रीढ़ की हड्डी, ठीक है। आपको ये भी अच्छे से ध्यान रखना है कि रीढ़ की हड्डी होती है और इसके जो आप देख रहे हैं दोनों तरफ ये बारह बारह के जोड़े हैं और टोटल हमारे ट्वेंटी फोर होते हैं। आप इसको देख रहे हैं अच्छे से।
आप इसको समझेंगे डायग्राम देख के कि हम किस तरीके से इसको समझ सकते हैं और ये आखिर है क्या। हम ये जो चौबीस हैं, ये रीढ़ की हड्डी, इससे रिलेटेड जो मैंने आपको बताया, आप उसको सोचेंगे और आप फिर उसको आपको लर्न नहीं करना है, आपको उसे समझना है, आप समझ के उसे अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम जानेंगे गाइस कि ये पिंजरा क्या होता है, ठीक है। जैसे इसके नाम से ही गाइस आपको पता चल रहा होगा कि पिंजर दैट्स मीन पिंजरा। तो अस्थियों का वह ढांचा जो पिंजरे की तरह काम करता है, हमारी बॉडी के आंतरिक भागों की ये रक्षा करता है। क्या करता है गाइस? ये हमारे आंतरिक भागों की रक्षा करता है। फॉर एग्जाम्पल फेफड़े हैं, दिल है, ठीक है, हार्ट होता है, होता है, या फिर आप ले सकते हैं कि बहुत सारी शिरा भी हैं। क्या हैं गाइस? बहुत सारी शिरा भी हैं, उनकी ये रक्षा करता है। क्या करता है गाइस? ये रक्षा करता है। आपको फिर से देखना है। तो गाइस जो हड्डियाँ होती हैं, ठीक है, पिंजरा हमने आपको बताया कि इसका जो मीन्स होता है वो पिंजरा होता है। तो अस्थियों का वह ढांचा जो पिंजरे की तरह काम करता है, जो हमारी बॉडी में आंतरिक भागों की रक्षा करता है। क्या करता है? आंतरिक भागों की रक्षा करता है। तो क्या, जैसे कि आप ले सकते हैं फॉर एग्जांपल फेफड़े हैं, दिल है, बहुत सारी शिरा भी होती हैं, ठीक है, और ये उनकी रक्षा करता है अच्छे से। मे भी आपको सारे जो आपके टॉपिक हैं वो अच्छे से क्लियर हो चुके हैं। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप उसको तुरंत क्लियर कर सकते हैं। एंड uh, आज की वीडियो हमारी गाइस यहीं पे फिनिश होती है। मे बी आज की वीडियो आपको पसंद आए। अगर गाइस आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you so much guys, bye bye.